सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम मानसिक समस्याओं, मेंटल डिसऑर्डर को ठीक करने वाले एक इंजेक्शन के बारे में जानेंगे, जिस इंजेक्शन का नाम है diazepam injection और इसे आप calmpose injection तथा lori injection के नाम से जानते हैं। हम जानेंगे यह इंजेक्शन क्या है, किस तरह से ये कार्य करता है, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, जो व्यक्ति Alcohol का नशा करते हैं उनके लिए कैसे उपयोगी है, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, इसकी क्या डोजेज होती है और भी इसके अलावा कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ इस इंजेक्शन के बारे में हम इस वीडियो में जान लेंगे। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें, जिससे कि पूरी जानकारी आपको diazepam injection पर मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदीच, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Diazepam एक बेंजोडाइजेपिन क्लास की दवा है जिसे एंजियोलाइटिक, एंटी कन्वल्सेंट तथा सेंट्रल मसल रिलैक्सेंट दवा भी कहते हैं और कई दोस्त इसे मानसिक रोग की दवा तथा नींद की दवा भी कहते हैं। Diazepam central nervous system CNS पे कार्य करने वाली दवा है। यदि इसके कार्य करने की प्रणाली को समझे बिल्कुल सरल भाषा में, तो diazepam हमारे मस्तिष्क में जो केमिकल मैसेंजर गाबा है इसकी एक्टिविटी को बढ़ा देता है, जिस कारण से गाबा मस्तिष्क में जो नर्व सेल की एबनॉर्मल एक्टिविटी है उसको सप्रेस कर देता है, दबा देता है, फलस्वरूप बीमारी को ठीक किया जाता है और इसी कारण से इस diazepam दवा को दिमाग को शांत करने वाली दवा भी कहा जाता है। Diazepam दवा टेबलेट तथा इंजेक्शन दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। अगर diazepam टेबलेट के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं तो पहले ही मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, ऊपर I card पर क्लिक करके इसका वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में हम diazepam injection के बारे में पूरी डिटेल जान रहे हैं। यदि इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो यह diazepam injection 5 मिलीग्राम प्रति एक एम एल की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है और इसको पैकेजिंग आती है दो एम एल एम्पुल की होती है, मतलब जो दो एम एल का एम्पुल है उसमें 10 मिलीग्राम diazepam आपको मिलेगा। अब अगर diazepam injection की पॉपुलर ब्रांड नेम की बात करें तो इसमें सबसे पॉपुलर ब्रांड है calmpose injection, इसके अलावा lori injection, Valium injection, Dizep injection, Zepose injection, यह इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे भी मिल जाएगी और हो सकता है इसके अलावा दूसरी ब्रांड आपको मिल जाए, अगर उसका कंपोजिशन diazepam रहे तो उसे आप खरीद सकते हैं। अब वीडियो में आगे इस इंजेक्शन के यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि ये C N S central nervous system पर कार्य करने वाली दवा है, तो मस्तिष्क से जुड़ी हुई जो जो समस्याएं हैं उन सभी को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। बीमारियां जैसे यदि किसी व्यक्ति को Anxiety डिसऑर्डर हो गया हो, यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति भविष्य को लेकर चिंता करता रहता है, जिससे कि अभी उसे एबनॉर्मलिटी फील होती है, बेचैन सा वह रहता है। तो इस Anxiety डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए यह इंजेक्शन दिया जाता है। कई बार Anxiety डिसऑर्डर व्यक्ति को पैनिक अटैक्स आते हैं, उसे भी ठीक करने के लिए दवा दी जाती है। इसके अलावा agitation नाम की बीमारी है जिसमें व्यक्ति बिना किसी कारण से कुछ एक्टिविटी करने लगता है, जैसे कि ज़ोर ज़ोर से हंसना, दौड़ना, चिल्लाना, तो उस स्थिति को ठीक करने के लिए यह इंजेक्शन दिया जाता है। यदि कोई व्यक्ति अल्कोहल का एडिक्ट है, लंबे समय से अल्कोहल ले रहा है या ओपियम ले रहा हो, तो उस व्यक्ति को जब ओपियम छोड़ना हो तो उसे ओपियम विड्रॉल सिम्टम या Alcohol withdrawal symptom देखने को मिलते हैं। मतलब जब नशे को छोड़ते हैं तो हमारी बॉडी में वो नशे की मांग होती है, जिस कारण से बॉडी में अलग अलग तरह की समस्याएं होती है। तो उस Alcohol withdrawal symptom को तथा ओपियम विड्रॉल सिम्टम्स को दूर करने के लिए यह इंजेक्शन दिया जाता है। शॉर्ट में हम ये कह सकते हैं, शराब का नशा छोड़ने के लिए तथा ओपियम का नशा छोड़ने के लिए यह इंजेक्शन बहुत ही उपयोगी है, बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा कोई व्यक्ति है जिसको एपिलेप्सी की बीमारी, जिसे सामान्य भाषा में मिर्गी कहते हैं, और मिर्गी की बीमारी में आप सभी को पता है सीजर की समस्या होती है, दौरे होते हैं, तो उन दौरों को रोकने के लिए इसे दिया जाता है। साथ ही मांसपेशियों मरोड़ भी उस समय होता है तो उसे भी ये ठीक करती है। और किसी व्यक्ति को किसी एक्सीडेंट के कारण सिर में चोट आ गई हो या किसी अन्य कारण से सीजर हो रहे हो तो उस समय भी सीजर को रोकने के लिए ये दवा दी जाती है। साथ ही कोई व्यक्ति है जिसको एंडोस्कोपी या रेडियोलॉजी कोई जांच करनी हो और वह सपोर्ट नहीं कर रहा हो तो उस स्थिति में यह इंजेक्शन दिया जाता है, जिससे व्यक्ति को सडेशन हो जाता है और उसकी प्रॉपर तरीके से जांच की जा सकती है। और सडेटिव प्रॉपर्टी होने के कारण इस इंजेक्शन का प्रयोग लाइट एनेस्थीसिया के रूप में भी किया जाता है। कई बार सर्जरी के पहले भी इसको लगाया जाता है, जिससे कि सर्जरी में किसी प्रकार का व्यवधान उत्पन्न नहीं हो। और कई बार इस इंजेक्शन का प्रयोग मरीज को बड़ी घटना को थोड़ी देर के लिए भुलाने के लिए भी किया जाता है। इसी कारण से आपने देखा होगा जब व्यक्ति के घर में कोई डेथ हो जाती है या उसके साथ कोई बड़ा हादसा हो जाता है, जिसे वो सदमे में चला जाता है और कुछ एबनॉर्मल एक्टिविटी करने लग जाता है, तो उस स्थिति में यह इंजेक्शन उसे दिया जाता है, जिससे एक बार वो शांत हो जाए और बाद में उसको अलग तरह से इलाज दिया जा सके। तो यह सभी इसके यूज़ थे जो diazepam injection के डॉक्टर द्वारा लिए जाते हैं। यहाँ पर एक मिनट रुकिए, वीडियो काफ़ी अच्छा लग रहा है, जानकारी बहुत पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो के लिए स्पेशल थैंक्स देने के लिए इस थैंक्स बटन को दबाएं। अब वीडियो में आगे इस इंजेक्शन के साइड इफेक्ट को जान लेते हैं, क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को नींद आए जैसा लगेगा, थकान उसको महसूस होगी, मांसपेशियों में दर्द हो सकता है, खड़े रहने में व्यक्ति असमर्थ रहेगा, उसका पूरा शरीर हिल सकता है, सिर दर्द व्यक्ति को हो सकता है, सिर चकरा सकता है, साथ ही अनईजी सा उसे फील हो सकता है। इस तरह की कुछ समस्याएं सामान्यतः व्यक्ति को देखी जाती है। यदि ये या इसके अलावा कोई अन्य साइड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही इस इंजेक्शन का प्रयोग लेना बंद करें और इंजेक्शन लगने के बाद ये समस्या हो रही है अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब जान लेते हैं इस इंजेक्शन की क्या डोजेज होती है, इसको लगाने समय क्या क्या सावधानी रखनी होती है। तो इस इंजेक्शन की डोज जानने से पहले इसकी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जान लेते हैं। तो इसे आईवी इंट्रावीनस रूट तथा आईएम इंट्रामस्कुलर रूट दोनों द्वारा लगाया जाता है, लेकिन जब आईवी रूट से लगाया जाता है इसे स्लो इंजेक्शन पुश किया जाता है। अगर इसकी डोज को जाने तो सामान्यतः डॉक्टर द्वारा 5 मिलीग्राम से लगाकर 10 मिलीग्राम इंजेक्शन व्यक्ति को पुश किया जाता है, वह मरीज की नीड के अकॉर्डिंग होता है। और यह इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की एडवाइस पे ही प्रयोग करना होता है, बिना डॉक्टर की सलाह से प्रयोग नहीं करना होता है। बहुत घातक इंजेक्शन है, समस्या कर सकता है। और जब आप इस इंजेक्शन को मरीज को लगा रहे हो तो उस समय विशेष तौर से ध्यान रखें, यह इंजेक्शन आर्टरी में नहीं चला जाए। यदि आर्टरी में यह इंजेक्शन लग जाता है तो व्यक्ति को काफ़ी बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है और यह समस्या ज़्यादातर उन व्यक्तियों में हो जाती है जो सेल्फ इंजेक्ट भी करते हैं। जो व्यक्ति diazepam का नशा करते हैं, diazepam injection लगातार लेते हैं, वो खुद ही इंजेक्शन लगाते हैं, जिससे कि आर्टरी में जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। अगर आर्टरी में चली जाए तो पूरी बॉडी में सूजन आ सकती है और आपको बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इस इंजेक्शन को जब नर्सिंग स्टाफ के द्वारा मरीज को लगाया जाता है तो उस समय इसकी डोज का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है। इसको ओवरडोज नहीं लगा दे, अगर ज़्यादा मात्रा में डोज लगा दे तब भी मरीज को समस्या होती है। जैसे मरीज को ड्राउजीनेस रहेगा, उसका ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, व्यक्ति को dizziness हो सकता है, इम्बेलेंस की प्रॉब्लम होगी और ज़्यादा ओवरडोज होने पर Coma की स्थिति भी हो सकती है। तो इसकी जितनी डोज डॉक्टर ने दी उतनी ही डोज लगाएं। साथ ही यह इंजेक्शन जब लगाते हैं तो मरीज़ को जोर से पूछ लें क्या उसको प्रेगनेंसी है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है या किसी प्रकार की लीवर की डिजीज़ है, तो इन सभी इंजेक्शन मरीजों को यह इंजेक्शन नहीं लगाया जाता है। तो इस तरह की सावधानियाँ रखते हुए आपको ये इंजेक्शन मरीज को लगाना है। और आप अगर मरीज हैं तो यह बातें आप ध्यान रखें, अपने नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टर को जोर से बोले, जिससे आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़े। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी diazepam injection के बारे में। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन आ रहा है इसे भी दबाएं, जिससे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और मैं कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपने YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.